Hi friends, I am Abhishek, welcome to my YouTube channel The Ocean of Shiksha. तो देखिए अभी जो हमारा वीडियो डिस्कशन चल रहा है वो एम Laxmikant का पार्ट सेवन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का हम चैप्टर 42 डिस्कस कर रहे हैं, जो कि है हमारा इलेक्शंस कमीशन। आज हमारा लेक्चर टू रहने वाला है। ऑलरेडी हमने इसका एक लेक्चर डिस्कस कर लिया था। पहला जो लेक्चर हमने डिस्कस किया था उसमें हमने किसके बारे में डिस्कस किया था, कंपोजिशन के बारे में डिस्कस किया था। फिर हमने डिस्कस किया था रिमूवल ऑफ इलेक्शंस कमिश्नर्स के बारे में और इंडिपेंडेंस ऑफ इलेक्शंस कमिश्नर जो हम इलेक्शंस कमिश्नर ऑफ इंडिया के बारे में हमने डिस्कस किया था फर्स्ट लेक्चर में। आज हम डिस्कस करेंगे पावर और फंक्शन क्या है इलेक्शंस कमीशन का और कुछ इशू जो देखने को मिलता है किसके साथ, इलेक्शंस कमीशन ऑफ इंडिया के साथ, उसके बारे में डिस्कस करेंगे और वे फॉरवर्ड के बारे में भी डिस्कस करेंगे, मतलब आगे की क्या राह हो सकती है। तीन पॉइंट हम आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे और चैप्टर 42 हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। एम Laxmikant की ऑलरेडी 126 लेक्चर डिस्कस किए जा चुके हैं, जिसमें हम चैप्टर 1 से लेकर के चैप्टर 41 तक कंप्लीट हमारी हो चुकी है। अभी आज 42 भी कंप्लीट हो जाएगा। कल सैटरडे है तो कल की वीडियो में हम पॉलिटी के अंदर जो Previous year Question Paper है Prelims के जो पूछे गए थे पॉलिटी के अंदर से, तो उसको डिस्कस करेंगे, जिसमें हमने अभी तक सेवन लेक्चर डिस्कस कर लिए हैं Previous year Question Paper के। कल हमारा एटीन्थ लेक्चर रहेगा उसका भी, क्योंकि आपको पता ही है कि अभी जो हमारा वीडियो सीरीज चल रहा है वो किस पैटर्न में चल रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का डिस्कशन। तो ये देखिए कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी में हम कौन-कौन से चैप्टर डिस्कस करेंगे ये ऑलरेडी मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बता दिया था। जैसे 42 चैप्टर जो है हमारा इलेक्शंस कमीशन है आज कंप्लीट हो जाएगा। मंडे को जो हम डिस्कस करेंगे वो होगा हमारा यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। बहुत से बच्चों का ड्रीम होता है कि वो UPSC जैसे एग्जाम को क्वालिफाई करे और IAS IPS जैसी अपने वो पोस्ट पे बैठ करके एक एज अ ब्यूरोक्रेट, यानी कि जो ब्यूरोक्रेटिक्स होते हैं उनकी तरह बैठ करके वो अपनी एक सर्विसेज दे। जैसे आप दिल्ली में अगर है कोई इशू, अगर, अगर आप दिल्ली में रह करके वीडियो दे, दे, देख रहे हैं तो आप मुखर्जी नगर जाके देख सकते हैं या करोल बाग जाके देख सकते हैं, ओल्ड राजेंद्र नगर जाकर देख सकते हैं। वहाँ पे किस तरीके से जो कॉम्पिटिटर्स होते हैं, बच्चे होते हैं, किस तरीके से UPSC के प्रिपरेशंस में रात दिन करके लगे होते हैं। बहुत से बच्चों का सपना ये भी होता है कि UPSC क्वालिफाई नहीं हो तो एक छोटे से रैंक पे आ जाते हैं वो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन। तो 44 चैप्टर में हम पीसीएस के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी कि जिस तरीके से सेंट्रल लेवल पे UPSC होता है उसी तरीके से सेंट्रल लेवल पे भी स्टेट एक पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत वो एक एग्जाम कंडक्ट कराता है जिसमें वो अपने ऑफिसर्स को चुनता है। चैप्टर 45 में हम फाइनेंस कमीशन के बारे में डिस्कस करेंगे। चैप्टर 46 में national commission for schedule caste के लिए डिस्कस करेंगे। चैप्टर 47 में national commission for schedule tribe के बारे में डिस्कस करेंगे। चैप्टर 48 में स्पेशल ऑफिसर जो लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज हैं उनके लिए जो स्पेशल ऑफिसर हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। 49 में हम controller and auditor general of India के बारे में डिस्कस करेंगे। चैप्टर 50 में हम यानी कि एडवोकेट जनरल ऑफ इंडिया, और 51 में advocate general of the state के बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो पार्ट आठ स्टार्ट होगा, एट, वो होगा हमारा नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, जिसमें हम नीति आयोग के बारे में डिस्कस करेंगे। जो भी हमारी नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए ऑलरेडी मैंने बता दिया फर्स्ट लेक्चर में ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर लिया था। आज हम देखते हैं क्या पावर है और क्या फंक्शन देखने को मिलता है इलेक्शंस कमीशंस का। तो देखिए अगर हम अपनी कंट्री की जो इलेक्शंस कमीशंस की बात करते हैं तो उनका क्या है, उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि इलेक्टोरल जो रोल्स हैं या रजिस्टर करना कि कौन से लोग वोट देने के लिए एलिजिबल है या नहीं, यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हो कि इलेक्शंस कमीशंस का जो पहला काम होता है वो वोटर लिस्ट तैयार करना। जैसे कि हमारी कंट्री में क्या है, जो भी पर्सन गर्ल्स है, बॉयज़ है, व्हाटएवर जो भी है, अगर 18 प्लस है तो वो क्या है, वोट देने के लिए अब एलिजिबल है। तो उसकी जो वोटर आईडी कार्ड है, वोटर आईडी कार्ड या वोटर लिस्ट में उसका नाम ऐड करना, मेंशन करना, नॉमिनेशंस पेपर तैयार करना या मैनेज करना, या जो इलेक्शंस के डेट है उसको अनाउंस करना, वोटर्स की लिस्ट तैयार करना, ये सारा फंक्शन किसका देखने को मिलेगा, तो इंडियन इलेक्शंस कमीशंस का आपको देखने को मिलेगा। ये सारा फंक्शन है हमारी कंट्री की जो इलेक्शंस कमीशन है उसका। यानी कि जैसे अगर आप बात ये समझिए कि कोई भी अगर 18 साल या 18 साल से ज़्यादा है तो उसके पास जो वोटर आईडी कार्ड बनती है, जो वोटर लिस्ट आती है, वो किसका, ये सारा बनाने का काम कौन करता है, इलेक्शंस कमीशन करता है। या इलेक्शंस किस दिन होगा उसको अनाउंस करना, उस डेट को अनाउंस करना, मैनेजेस करना, नॉमिनेशंस पेपर तैयार करना, ये सारा काम आपको इलेक्शंस कमीशन में देखने को मिल जाएगा। देखिए दूसरा पॉइंट की अगर बात करते हैं तो कमीशंस के द्वारा क्या है, accordance with the declarations commissions act of parliament determines the geographical boundaries of electoral seats without the country, sorry through, throughout the country. अब इसका मतलब क्या है, देखिए जो इलेक्शंस कमीशन है हमारी कंट्री का है, जिसे हम यहाँ पे कमीशन क्या लिखा है मैंने, जैसे कमीशन की बात करते हैं तो जो डिक्लेरेशंस कमीशंस एक्ट है पार्लियामेंट का, तो उसके अकॉर्डिंग पूरे देश में जो चुनाव की जो सीट है कि आ, कितनी सीट रहेंगी इलेक्शंस में, वो किसके तौर पे किया जाता है, जियोग्राफिकल कंडीशंस को देखते हुए, यानी कि जो हमारा भौगोलिक बाउंड्री है, जैसे हम यहाँ पे जियोग्राफिकल लिखा हुआ है, जियोग्राफिकल जो बाउंड्री है उसकी सीमाएं उसको क्या करता है, निर्धारित करता है कौन, तो इलेक्शंस कमीशंस के द्वारा ही निर्धारित करता है। अब जैसे कि अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी होगी तो उसमें आपने बाकायदा ये पढ़ा होगा कि किस स्टेट में आपको कितनी सीट देखने को मिलेगी। यूपी में अलग सीट, यूपी की जो सीट की संख्या वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी, क्योंकि वो एरिया वाइज बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है।
तो स्टेट के साइज, पॉपुलेशंस को देखते हुए क्या है वहाँ की सीट निर्धारित या जो सीट है वो फिक्स्ड किया जाता है, फिक्स किया जाता है। फिर देखिए इनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको ये भी देखने को मिलेगा कि जो भी जनरेटिंग इलेक्ट्रॉनिक फोटोज है, आइडेंटिटी या आइडेंटिटी कार्ड है, या बात करते हैं प्रिपेयरिंग इलेक्शंस लिस्ट को तैयार करना, इंश्योर करना कॉम्प्रिहेंसिव और एक्यूरेट रिकॉर्ड ऑफ वोटर्स को। तो ये सारे काम आपको किसका देखने को मिल जाएगा, ये देखने को मिलेगा इलेक्शंस कमीशन का। फिर देखिए अगर बात करते हैं जितनी भी जो राजनीतिक जो पॉलिटिकल पार्टीज है, देखिए अगर आप पॉलिटिकल पार्टी की बात करोगे तो ये बाकायदा आपको क्लास टेंथ की जब आप एनसीईआरटी पढ़ोगे तो वहाँ पे आपको पॉलिटिकल पार्टी के बारे में पढ़ने के लिए मिलेगा। नेशनल पार्टी क्या होती है, स्टेट पार्टी क्या होती है, लोकल पार्टी क्या होती है, बीजेपी कब बन के आई, कांग्रेस कहाँ गठन कब हुआ, समाज बहुजन समाज पार्टी के बारे में, डिफरेंट काइंड्स का पार्टी के बारे में आपको एनसीईआरटी के बुक में क्लास टेंथ में पढ़ने को मिल जाएगा। देखिए जितने भी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो भी स्पेंडिंग करते हैं लिमिट उनके उनके द्वारा जो लिमिट्स हैं, individual candidates, campaigns closely monitored by the commissions के द्वारा ही निगरानी ये सारी रखी जाती है। फिर देखिए कमीशंस गाइडेंस करता है पोस्ट इलेक्शंस, डिस्क्वालिफिकेशंस, जो भी सिटिंग मेंबर्स होते हैं स्टेट लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट, तो ये सारे काम आपको किसके देखने को मिलेंगे, इलेक्शंस कमीशंस का ही देखने को मिलेगा। मतलब देखिए अगर बात करते हैं कि कौन इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करेगा, किसको मेंबर को डिस्क्वालीफाइड करना है स्टेट इलेक्शंस कमीशन के लिए या पार्लियामेंट के लिए, ये सारा डिसाइड करता है हमारा इलेक्शंस कमीशन। फिर कमीशंस की बात करते हैं तो चुनाव की, की बात देखिए जो हमारा चुनाव आयोग है या आयोग, आयोग चुनाव में क्या है एक कुशल सही तरीके से प्रॉपर वे में कंडक्ट कराने के लिए, या अगर हम बात करते हैं जितने भी जो स्टाफ हैं, स्टाफ के लिए क्या करता है वो गवर्नर या प्रेसिडेंट से इफिशिएंट कंडक्ट लेता है इलेक्शंस के टाइम पे। यानी कि ये समझिए चुनाव के टाइम पे जितने भी जो स्टाफ है वो या तो गवर्नर से या राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट से आवश्यक कर्मचारियों का वो क्या करता है, अनुरोध रिक्वेस्ट करता है। और चुन जो रिजल्ट आते हैं, परिणाम जो भी निकल के आता है उसके आधार पे क्या है, आधार पर उन्हें राष्ट्रपति यानी कि जो प्रेसिडेंट हैं या राज्य गवर्नर है या बात कर सकते हैं राज्य पार्टी का दर्जा देकर के चुनाव उद्देश्य के लिए राजनीतिक दलों का क्या करता है, नॉमिनेशंस या हम का बात करते हैं नामांकन वो करता है। ये सारे काम है हमारे इलेक्शन कमीशंस के। फिर देखिए बात करते हैं जो प्रोवाइडिंग है, जो भी एडवाइस है गवर्नर को कि किसको डिस्क्वालिफिकेशंस करना चाहिए स्टेट लेजिस्ले स्टेट लेजिस्लेचर मेंबर्स के लिए, या प्रेसिडेंट को एडवाइस देता है कि पार्लियामेंट्री मेंबर्स को क्या करना चाहिए, किसको डिस्क्वालीफाइड करना चाहिए, तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास रहती है, इलेक्शंस कमीशन, इलेक्शंस कमीशन के पास ही रहती है। हिंदी में भी देख सकते हैं, यानी कि अगर हम बात करते हैं राज्य विधानमंडल के जो भी सदस्य हैं अगर वो डिस्क्वालीफाइड है यानी कि अयोग्य हैं, पर क्या है राज्यपाल को और संसद के सदस्य की अयोग्यता पर राष्ट्रपति को क्या कर सकते हैं, वो एडवाइस दे सकते हैं। एडवाइस देना, सलाह देना आयोग की क्या होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। अगर आपसे पूछता है what is the function of elections commission, तो आप इसमें ये सारे पॉइंट मेंशन कर सकते हैं। ये सारे पॉइंट्स अगर आपसे एनसीईआरटी के एग्जाम में भी, टेंथ के एग्जाम में भी पूछा जाता है, सॉरी नाइन्थ के एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो आप उसमें भी ये सारे पॉइंट मेंशन कर सकते हैं, तो आपको ईजिली मार्क्स मिल जाएंगे। क्योंकि फंक्शन के बारे में पूछ रही, पूछ रही कि क्या पावर और क्या फंक्शन आपको देखने को मिलेगा। तो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है उनके डिस्क्वालिफिकेशंस मेंबर के डिस्क्वालिफिकेशंस के रिगार्डिंग में कि वो रिकमेंडेड कर सकते हैं, सजेस्ट कर सकते हैं प्रेसिडेंट और पार्लियामेंट को, तो ये एक तरीके से क्या हो गया, फंक्शन हो गया और उनका ये पावर है। फिर देखिए बात करते हैं अगले पॉइंट में। तो देखिए जो भी इलेक्शंस के टाइम पे जो बूथ कैप्चरिंग होते हैं या वायलेंस होते हैं, या जिसे हम कहते हैं एक तरीके का धांधली देखने को मिलता है, जैसे आपने बहुत से मूवी में भी देखा होगा कि इलेक्शंस के टाइम पे क्या होता है कि जो विलन होते हैं, ज़्यादातर यही दिखाया जाता है कि जो विलन होते हैं वो वोट जीतने के लिए क्या करते हैं, बूथ को कैप्चर कर लेते हैं, वहाँ पे वायलेंस फैला देते हैं। तो रियल में ऐसा ना हो कि जो भी वोटिंग सेंटर है या जो बूथ है उसको क्या किया जाए, कैप्चर कर लिया जाए, वहाँ पे वायलेंस देखने को मिले। तो इसके रिगार्डिंग में जो कमीशन है वो अपॉइंट करता है अलग-अलग ऑफिसर जो कंडक्ट कराता है, इन जो कंडक्ट करता है जो भी इंक्वायरीज होती है या जो भी कंप्लेंट होते हैं रिलेटेड किससे, इलेक्ट्रोल जो भी अरेंजमेंट है उसके रिगार्डिंग में। अगर कहीं पे बूथ कैप्चरिंग होता है या जो वायलेंस होता है तो इस, इस कंडीशन में क्या है, जो अथॉरिटी है वो कैंसिल भी कर सकता है इलेक्शंस को यदि ज़रूरत पड़ती है तो। फिर देखिए बात करते हैं जो भी कमीशन है वो ग्रांट्स करता है रिऑर्गेनाइजेशंस जो भी पॉलिटिकल पार्टीज है, यानी कि पॉलिटिकल पार्टीज को एक तरीके से क्या करता है, मान्यता देने का भी काम करता है। कि जैसे जाओ हमने आम आदमी को मान्यता दे दी, तो ये मान्यता देने का काम कौन करेगा, तो इलेक्शंस कमीशन ही मान्यता देने का काम करता है। ऐसा नहीं कि अगर किसी को चुनाव लड़ना तो अपनी पार्टी खड़ी कर देगा और जाके चुनाव लड़ लेगा, नहीं, उसको मान्यता जो रिऑर्गेनाइज्ड है वो मिला है या नहीं मिला, ये किसका काम है और रिऑर्गेनाइज करना ये होता है इलेक्शंस कमीशन का काम। जब इलेक्शंस कमीशन उसे मान्यता दे देता है कि हाँ एज अ पॉलिटिकल पार्टी अब ये क्या कर सकता है, इलेक्शंस लड़ सकता है, तभी जाकर के वो क्या करता है, इलेक्शंस लड़ता है। तो ग्रांट्स कौन करता है, इलेक्शंस कमीशन ही पॉलिटिकल पार्टी को मान्यता देने का काम करता है।
फिर देखिए जो भी इलेक्शंस कमीशन के पास, सॉरी इलेक्शंस कमीशन का जो भी पॉलिटिकल पार्टीज देखोगे तो हर एक पॉलिटिकल पार्टीज का क्या है, अपना अपना एक इलेक्शन सिंबल यानी कि इलेक्शन साइन देखने को मिलेगा, एक चिन्ह देखने को मिलेगा। जैसे कांग्रेस का क्या है, आ, हाथ का छाप है, हाथ का निशान है। बीजेपी का देखिएगा तो कमल का फूल है, या आम आदमी का देखिएगा तो झाड़ू आपको देखने को मिलेगा। तो हर एक पॉलिटिकल पार्टी का अपना अपना खुद का क्या है, सिंबल है। तो सिंबल भी कौन क्या डिसाइड करता है, तो ये डिसाइड करना भी इलेक्शंस कमीशन का ही काम होता है। या फिर बात करते हैं इस्टेब्लिश जो भी कोड ऑफ कंडक्ट है पार्टीज का, कैंडिडेट इलेक्शंस के टाइम पे, ये सारे काम कौन करता है, इलेक्शंस कमीशन के द्वारा ही किया जाता है। फिर देखिए बात करते हैं उसके द्वारा फॉर्मुलेट भी किया जाता है शेड्यूल्ड जो पॉलिटिकल पार्टीज है policies to be advise on the radio and television during the elections period. And overseas की बात करते हैं nation wide elections infrastructures and ensure in integrity of free and fair election. सबसे ज़्यादा जो इनका इम्पोर्टेंट फंक्शन निकल के आता है वो यही होता है कि पूरे कंट्री के अंदर अगर आप देखिए लोकसभा के इलेक्शंस की बात करते हैं तो free and fair elections conduct कराना, free and fair elections conduct कराना क्या है, जो चीफ इलेक्शंस कमिश्नर कमीशन है उसका पहला काम है। यानी कि देखिए चुनाव का जो ड्यूरेशन है यानी कि जो टाइम है फॉर्मुलेट है के दौरान रेडियो टेलीविज़न पर क्या है राजनीतिक दल की नीतियाँ का जो भी जो भी पॉलिसीज है उसको जो एडवर्टाइज करना करने के लिए जो कार्यक्रम तैयार कर, कर, किया जाता है या जो स्वतंत्र और जो निष्पक्ष चुनाव होते हैं अखंड को सुनिश्चित करना करने के लिए जो राष्ट्रव्यापी या राष्ट्रव्यापी यानी कि जब हम पूरे नेशन वाइड राष्ट्र स्तर पे करते हैं नेशनल पूरे देश में, तो उसी को कहते हैं हम यहाँ पे नेशन वाइड जो कि पूरे देश में। तो राष्ट्रव्यापी जो भी चुनाव है बुनियादी ढांचे को देख रेख के लिए वो क्या करता है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ये सारा फंक्शन आपको किसका देखने को मिलेगा, पावर है, फंक्शन है इलेक्शंस कमीशन का। फिर देखिए बात करते हैं कुछ इशू भी है किसके साथ, इलेक्शंस कमीशन के साथ। देखिए इलेक्शंस कमीशन की बात करते हैं तो वो सबसे पहला जो फेस करता है एक लिमिटेशंस करता फेस करता है entering the control and over political parties. ये पहला चैलेंज आपको देखने को मिलेगा जो कि क्या है, इलेक्शंस कमीशन फेस करता है। उसके बाद लैकिंग यानी कि जो टूल्स हैं इन्फोर्स इंटरनल पार्टीज डेमोक्रेसी और रेगुलेट पार्टी जो फाइनेंस है, तो ये सब चीज़ें जो प्रॉब्लम है इशू है वो कौन फेस करता है, तो इलेक्शंस कमीशन फेस करता है। यानी कि जो इंटरनल पार्टी के अंदर जो डेमोक्रेसी है उसको लागू करने में जो पार्टी की जो भी फाइनेंस पॉलिसी है रेगुलेट करने की जो पार्टी, उन सब में क्या है आपको एक चैलेंजेस यानी कि इशू देखने को मिलेगा। फिर देखिए अगला बात करते हैं जो भी वायलेंस है या हम बात करते हैं जो इलेक्शन फ्रॉड ड्राइवन है, यानी कि इलेक्शन फ्रॉड का मतलब है जो इलेक्शंस के टाइम पे जो हम देखते हैं कि जो भी थोड़ी सी जो चीटिंग या फ्रॉड के जो केसेस देखने को मिलते हैं या हम फाइनेंशियल मोटिव्स देखते हैं, इन सबको रेगुलेट करना रीच, यानी कि इसमें देखिए तो जो या हम बात करते हैं पॉलिटिकल पार्टी के अंदर पॉलिटिकल क्रिमिनलिटी ज़्यादा देखने को मिलता है, जो राइज कर रहा है डे बाय डे डे। तो ये सब क्या कर रहा है, एक इशू फेस कर रहा है आज के टाइम पे इलेक्शंस कमीशन के सामने। ये क्या कर रहा है, एक लीड के तरीके से खड़ा है। यानी कि अगर हम इलेक्शंस कमीशन ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो देखिए नियामक पहुँच से काफ़ी ज़्यादा आगे है, जिसमें हम वित्तीय उद्देश्य से प्रेरित जो भी हिंसा है या चुनाव धोखाधड़ी है की वृद्धि का कारण क्या है, जो भी पॉलिटिकल क्रिमिनलिटी है उसमें क्या है काफ़ी ज़्यादा आपको क्या है इंक्रीज इंक्रीज देखने को मिलेगा। फिर बात करते हैं जैसे कि और क्या देखने को मिलेगा कि claim of malfunctioning electronic voting machine, यानी कि जो हमारा ईवीएम है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है में खराबी के दावे भी आपको देखने को मिलेगा कि अगर इलेक्शंस डिक्लेयर हो जाता है तो जो पार्टी हार जाती है तो वो बार बार क्या ब्लेम करती है कि भाई जो ईवीएम मशीन है वो या तो हैक की गई है या ख़राब कर दी गई थी कि वोट किसी और पार्टी को दिया जा रहा है तो वोट किसी और पार्टी के पास जा रहा है। तो इसके बारे में भी क्या है काफ़ी ज़्यादा क्या है वोट रिकॉर्डिंग के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा डाउट रहता है कि जो भी कैपेबिलिटीज़ है या जो कंट्रीब्यूट है decline in public confidence in the ECI, यानी कि जिसके वजह से क्या है जो पब्लिक की जो कॉन्फिडेंस है ईसीआई पे वो क्या होने लगती है, धीरे धीरे डिक्लाइन कम होने लगती है। तो इस तरीके के कुछ इशू हैं जो कि क्या कर रहा है आज के टाइम पे जो हमारा इलेक्शंस कमीशन है वो फेस करता है। फिर देखिए बात करते हैं कि जो भी अगर हम बात करते हैं फॉल्स एफिडेविट्स होते हैं या जो बात करते हैं withholding the material information by candidate in their affidavit do not serve as a ground for the challenging as a elections or invoking the relevant sections of the representations of the Public Act 1951 which pertains, um, pertains to the rejections of nominations papers। अब मतलब देखिए इसका क्या है, देखिए जो भी गलत एफिडेविट्स होते हैं या किसी भी जो कैंडिडेट होते हैं के द्वारा क्या है जो एफिडेविट है उसमें महत्वपूर्ण जानकारी को क्या है छिपाना, चुनाव के जो चुनाव जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो लोगों के द्वारा हाइड रखे जाते हैं, तो चुनाव या क्या है एक चुनाव आयोग के सामने क्या है चुनौती देने, या हम बात करते हैं जो हमारा represent representation of public act 1951 है कि संबंधित जो भी धारा है उसको लागू के लिए आधार के रूप में क्या है काम नहीं करती है या नहीं करता है, जो नामांकन पत्र की अस्वीकृति से संबंधित है। तो ये सारी चीज़ें क्या है कुछ इशू आपको देखने को मिल जाएगा। फिर बात करते हैं हालांकि जो भी पॉलिटिकल पार्टी है तो इलेक्शंस कमीशन ऑफ इंडिया के साथ क्या है अगर हम बात करते हैं रजिस्टर्ड हो जाते हैं तो लेकिन उनके पंजीकरण रद्द करने का कोई भी उसमें प्रावधान आपको देखने को नहीं मिलेगा।
फिर जो अगर बात करते हैं constitution lack specific provisions outline the legal, academic, administrative and judicial qualifications required for the members of the elections commission. मतलब देखिए अगर हम कॉन्स्टिट्यूशंस की बात करते हैं तो इलेक्शंस कमीशंस के सदस्य के लिए जो भी आवश्यक, अ, अगर हम कानून की बात करते हैं या एकेडमिक की बात करते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव की बात करते हैं, जस्टिस क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं, तो उसको आउटलाइन करने के लिए जो भी प्रोविजन होने चाहिए वो क्या है, उसमें आपको क्या है कमी देखने को मिलेगा। देखिए अब फिर और देखते हैं फिर जैसे कि there is no constitutional prohibited preventing the government from the reappointing retiring elections commissions posing a potential threat to their the independence. तो देखिए इसका क्या मतलब है कि देखिए ऐसा कोई भी संवैधानिक निषेध नहीं है जो कि सरकार को सेवानिवृत्त चुनाव आयुक्त को फिर से नियुक्त करने से रोकता है, जो उसकी स्वतंत्रता के लिए भी क्या है संभवित एक खतरा है। तो ये सारी चीज़ें क्या कुछ इशू हैं जिसके साथ आपको देखने को मिलेगा chief elect sorry election commission of commission of India के साथ देखने को मिलेगा। देखिए अगर हम अनलाइकली बात करते हैं जो भी सिनेरियो है, ठीक, जो भी यानी कि जो भी अप्रत्याशित जो भी परिदृश्य आपको देखने को मिलेगा जो जहां आयोग का प्रमुख व्यक्ति एक विशिष्ट विचारधारा का पालन करता है, वे अपरंपरागत निर्देश जारी कर सकते हैं जो कि राजनीति को अस्थिर करते हैं या संवैधानिक संकट पैदा कर देता है। तो ये कुछ इशू हैं जो कि इलेक्शन कमीशन के साथ आपको देखने को मिलेगा। फिर देखिए अगर बात करते हैं आगे की क्या, यानी कि आगे की राह क्या हो सकती है, वे फॉरवर्ड में क्या हो सकता है। तो देखिए elections commission, election form the bedrock of democracy and the Elections Commission of India play a vital role of uphold, upholding democratic यानी कि लिटिगेशन यानी कि लेगिटिमेसी की बात करते हैं। देखिए मतलब क्या है इसका कि चुनाव यानी कि चुनाव लोकतंत्र का क्या है एक आधार माना जाता है, बेस माना जाता है, और जो चुनाव आयोग है वो क्या है लोकतांत्रिक में यानी कि लोकतांत्रिक वैधता को बनाए रखने में क्या है अपनी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अपनी स्वतंत्रता को सही ढंग से सुरक्षित रखने के लिए और चुनाव संरक्षण को संचारात्मक सुरक्षा आयोग में क्या है तत्काल जो भी कार्यान्वयन आपको देखने को मिलेगा उसकी आवश्यकता भी है, यानी कि जो भी सेफ गार्ड है, स्ट्रक्चरल सेफ गार्ड की उसमें क्या है अभी ज़रूरत है। अगर बात करते हैं जो भी इमीडिएट इम्प्लीमेंटेशन है। फिर देखिए बात करते हैं एडिशंस की। देखिए अगर हम निष्पक्ष और जो न्याय संगत चुनाव के संचालन को देख रेख के अलावा जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है कि एक अर्ध न्यायिक अर्ध न्यायिक निकाय के रूप में भी क्या करता है, वो एक तरीके से अपना फंक्शन करता है। मतलब ये देखिए election chief Election Commission of India सिर्फ इलेक्शन ही कंडक्ट नहीं कराता है, एक तरीके से वो क्वाजी जुडिशियल बॉडी भी आपको देखने को मिलेगा जो कि रिजॉल्व करता है डिस्ट्रीब्यूट को, जो भी पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर होते हैं या जो भी पॉलिटिकल पार्टी के जो डिस्ट्रीब्यूट होते हैं उसको वो क्या करता है, रिजॉल्व भी करता है। फिर देखिए अगर बात करते हैं कि जो भी हाँ इट इज़ अ यानी कि प्रोसेड दैट द अगर बजटरी की बात करते हैं, यानी कि देखिए यह जो प्रस्तावित है चुनाव आयोग के लिए क्या है, बजटीय आवंटन सीधे भारत की संचित निधि से ही क्या है काटा जाना चाहिए, जिससे वोट के माध्यम से संसदीय अनुमोदन की आवश्यकता क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। मतलब इसका समझ रहे हैं कि क्या आ, यहाँ पे क्या है कि जो इलेक्शन कमीशन कमीशन है तो शुड भी जो डिक्वेटेड जो डायरेक्टली है वो कहाँ से लेना चाहिए, कट करना चाहिए, तो जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है वहाँ से एलिमिनेट करना चाहिए, जिससे कि क्या होगा जो पा, पार्लियामेंट्री अप्रूवल है वो क्या हो जाएगी, वहाँ से ख़त्म हो जाएगी। फिर देखिए बहुत बात करते हैं कि जो भी आ, अगर हम आ, यानी कि तारकुंडे समिति on elections reform 1975 and Goswami committee on elections reform 1990 की बात करते हैं, तो इसमें दोनों में जो एडवोकेट ने जो पक्ष लिया था appointment of commissioners rather than the presidential appoint के फेवर में उन्होंने क्या था, अपना मत रखा था। यानी कि मतलब ये है कि जो चुनाव सुधार पर तारकुंडे समिति 1975 और चुनाव आधार पर जो गोस्वामी समिति था 1990 का, दोनों ने राष्ट्रपति की नियुक्ति के बजाय क्या है एक इलेक्शन कमीशन की नियुक्ति की वकालत उनके द्वारा की गई थी। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का डिस्कशन, जिसमें हमने जो हमारा चैप्टर 42 था उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। यदि कोई भी डाउट हो तो आप अपना डाउट कमेंट बॉक्स में लिख देना। जब हम चैप्टर 43 डिस्कस करेंगे जो कि है हमारा यूपीएससी के बारे में ही होगा, तो जो भी डाउट है पहले हम उस डाउट को क्लियर करेंगे, तब हम आगे के चैप्टर को जाकर के डिस्कस करेंगे। अब देखिए मैं बता देता हूँ एक बार फिर कि हमारा जो वीडियो पैटर्न है वो किस पैटर्न में आपको चलता हुआ नजर आएगा। देखिए अभी जो हमारा वीडियो पैटर्न चल रहा है मंडे से लेकर के सैटरडे तक, सॉरी मंडे से फ्राइडे, सैटरडे नहीं फ्राइडे। फ्राइडे को आपको क्या है जो अभी हमारा इंडियन पॉलिटी चल रहा है जिसमें हम एम Laxmikant को क्या कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं, तो उसकी वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी। सैटरडे की बात करते हैं तो सैटरडे को जो हमारा previous year question paper discussion चल रहा है तो उसका वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। और संडे को आपको वीकली करंट अफेयर्स न्यूज़ मिल जाएगा, जो कि एक तरीके से कह सकते हैं जो हेडलाइंस न्यूज़ होते हैं उसके फॉर्म में, ताकि आपका क्या हो सके ईजिली जो करंट अफेयर्स है आप उसको रिवाइज कर सको, ईजिली कंप्लीट कर सको, हेडलाइंस न्यूज़ आपको मिल जाएगा। फिर देखिए इसमें आप बात करते हैं कंप्लीट हमने क्या क्या कर लिया है क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक। जो आपकी NCERT थी Political Science का वो आपका कंप्लीट हो चुका है Political Science. अगर हम Previous year Question Paper की बात करें जो कि हमारा यूनिट वाइज डिवाइडेड है, तो पहला जो यूनिट था हमारा वो था हिस्ट्री का। तो आपका हिस्ट्री में ancient, medieval, modern, Indian national movement हमने कंप्लीट कर लिया, जिसमें हमने टोटल 556 क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। अभी हमारा यूनिट टू चल रहा है जो कि हमारा पॉलिटिकल का। पॉलिटिकल में अभी हम डिस्कस कर रहे हैं गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन। तो कल हम सैटरडे को 2013 से लेकर के 2015 तक के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जो कि डायरेक्ट पॉलिटी से सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस के Prelims में पूछा गया है। जब पॉलिटी खत्म हो जाएगा तब उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना जियोग्राफी, और जियोग्राफी खत्म होने के बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना इकोनॉमिक्स। और देखिए अगर हम NCERT में बात करें तो हमने NCERT में क्लास नाइन्थ की इकोनॉमिक्स पूरी तरीके से ख़त्म कर दी है। टेंथ क्लास का एक चैप्टर रह गया, वो भी हम किसी दिन फ्री टाइम पे बैठ करके डिस्कस कर लें। तो यानी कि आपका टेंथ तक जो जियोग्रा इकोनॉमिक्स है वो कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही आपका एम Laxmikant सीरीज खत्म होगा तब हम क्लास इलेवन और ट्वेल्थ की जो इकोनॉमिक्स है उसको कंप्लीट करेंगे, और जब इकोनॉमिक्स कंप्लीट हो जाएगा तब उसके बाद हम अपना जियोग्राफी स्टार्ट कर लेंगे। तो इस पैटर्न में आपको भी वीडियोस जो कंटिन्यू है वो सीरीज आपको देखने को मिल जाएगी। वीडियो को रिगार्डिंग में कोई भी सजेशंस देना है कमेंट बॉक्स ओपन है, आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching friend, take care, जय हिंद।